हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपाली। दीपाली फ़ूड रेसिपीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू मटर की लाजवाब सब्ज़ी जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, जिसमें मैंने अपना तरीका शेयर किया है आप लोगों के साथ, जो आपको बेहद पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने कढ़ाई में तीन चम्मच तेल ले लिया है। तेल गर्म हो गया है, एक चम्मच जीरा डाल देंगे। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिया है। प्याज को हमने बारीक काट लिया है। फ्लेम को मीडियम रखते हुए हम प्याज को भून लेते हैं। इसके साथ साथ हम दो तेज पत्ता डाल देंगे। इसके अलावा हम कोई भी खड़े मसाले का यूज़ नहीं करेंगे। तो ये देखिए दस मिनट हो गए हैं। प्याज भी जो है वो भी अच्छे से भून गया है। एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच धनिया जीरा पाउडर। धनिया जीरा पाउडर यहाँ पर हमने मिक्स वाला यूज़ किया है। इन सारे मसाले को हम एक मिनट के लिए तेल में भून लेते हैं। यहाँ पर हमने दो चम्मच फेंटा हुआ दही ले लिया है। फ्लेम को लो रखते हुए हम दही को डालेंगे और इसे मिला लेंगे। ध्यान रहे, फ्लेम को लो ही रखना है दही डालने के वक्त, वरना दही जो है वो फट सकता है। ये देखिए, दही और मसाले जो है वो भी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। यहाँ पर हमने तीन टमाटर की प्यूरी ले ली है, जिसे हमने मिक्सर में क्रश करके तैयार किया है। उसे हम डाल देंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम मिला लेते हैं। इस ग्रेवी को हम ढक कर पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं, जब तक कि तेल जो है इसमें से सेपरेट नहीं हो जाता है। तो देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं, ग्रेवी अच्छे से पक गई है और तेल भी अच्छे से सेपरेट हो गया है। मिला लेते हैं इसे। यहाँ पर हमने चार उबले हुए आलू ले लिया है। आलू को हमने प्रेशर कुकर में उबाल लिया है। इसे पील करके इसे टुकड़ों में काट लिया है। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए आप उबले हुए आलू का ही यूज़ करेंगे तो सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी। यहाँ पर हमने तीन चौथाई का फ्रोज़न मटर ले लिया है। आप चाहे तो फ्रेश वाले मटर भी यूज़ कर सकते हैं। मिला लेंगे इसे। नमक हमने पहले ही यूज़ किया था तो अभी हम नमक नहीं डालेंगे। एक कप पानी डालकर सब्ज़ी को हम पका लेते हैं। तो यहाँ पर ढक के हम लो फ्लेम रखते हुए 10 मिनट सब्ज़ी को पका लेंगे। तो ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी जो है वो तैयार हो गई है। लास्ट में हम इसमें आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को मिला लेते हैं। ग्रेवी की जो क्वांटिटी है आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो ये देखिए, लाजवाब आलू मटर की सब्ज़ी जो है, वो बनकर तैयार हो गई है। इस सब्ज़ी को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस सब्ज़ी को आप रोटी, पराठे, नान और राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। उम्मीद करूँगी कि आज का मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट के द्वारा अपने अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। जल्द लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।